दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को सीबीआई ने गिरफ्तार कर लिया है। Kejriwal की गिरफ्तारी दिल्ली शराब नीति मामले में हुई है। सीबीआई ने Kejriwal को दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया था, जहां जांच एजेंसी ने आम आदमी पार्टी मुखिया से पूछताछ करने के लिए उनकी कस्टडी की मांग की थी। सीबीआई के अधिकारियों ने मंगलवार शाम तिहाड़ जेल में भी arvind kejriwal से पूछताछ की थी। Kejriwal की गिरफ्तारी ऐसे वक्त पर हुई है जब सुप्रीम कोर्ट में उनकी एक और याचिका की सुनवाई हो रही है। दिल्ली सीएम ने अपनी इस याचिका के जरिए दिल्ली हाईकोर्ट के जमानत आदेश को रोक लगाने की चुनौती दी है। दरअसल दिल्ली की एक निचली अदालत ने arvind kejriwal को 20 जून को जमानत दी थी, जिस पर हाईकोर्ट ने रोक लगा दी थी। प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने arvind kejriwal की जमानत को हाईकोर्ट में चुनौती दी थी, जिस पर सुनवाई के बाद अदालत ने बेल पर रोक लगाने का आदेश दे दिया। Kejriwal की गिरफ्तारी के लिए सीबीआई का कारण यह था कि वो उस कैबिनेट का हिस्सा थे जिसने शराब नीति को मंजूरी दी थी। जांच एजेंसी ने आरोप लगाया कि रिश्वत लेने के बाद दिल्ली की आबकारी नीति 2021-22 में हितधारकों के मन मुताबिक संशोधन किए गए। Kejriwal के वकील विक्रम चौधरी ने इसका विरोध किया। उन्होंने कहा कि Kejriwal को दूसरे मामले में न्यायिक हिरासत में रहते हुए सीबीआई की ओर से गिरफ्तार किया गया है। कोई आदेश पारित हो गया है और हमें जानकारी नहीं है। जिस तरह से यह किया गया है वो गंभीर चिंता का विषय भी है और ये संविधान के अनुच्छेद 21 का उल्लंघन भी है। हमें मीडिया से arvind kejriwal की गिरफ्तारी के बारे में जानकारी मिली है और हम मांग करते हैं कि सीबीआई की ओर से दाखिल रिमांड अर्जी की कॉपी हमें दी जाए। Kejriwal के वकील की दलील सुनने के बाद दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा कि हमें जो समझ आ रहा है, क्योंकि वो न्यायिक हिरासत में थे, इसलिए सीबीआई ने 24 तारीख को अदालत के समक्ष पूछताछ के लिए एक आवेदन दायर किया था। फिर एजेंसी ने प्रोडक्शन वारंट की अनुमति लेने और उन्हें औपचारिक रूप से गिरफ्तार करने के लिए आवेदन दिया। अभी तक उन्हें औपचारिक रूप से गिरफ्तार नहीं किया गया है। Kejriwal के वकील ने विरोध दर्ज कराते हुए कहा कि अगर मामला कल रखा जाए और हमें कागजात दे दिए जाएं तो आसमान नहीं गिर जाएगा। कोर्ट ने Kejriwal के वकील से कहा कि क्योंकि उन्हें औपचारिक रूप से गिरफ्तार नहीं किया गया है, कार्रवाई कहां से शुरू होगी। Kejriwal के वकील ने फिर कहा कि आप हमें आवेदन दाखिल करने दीजिए, हमें जवाब देने के लिए समय दीजिए। कल सबसे पहले इस पर सुनवाई हो सकती है। उन्होंने कहा कि Kejriwal कोर्ट की हिरासत में है, क्या उन्हें सुनवाई का हक नहीं है? सीबीआई ने इसके जवाब में कहा, ये दलीलें हमारी गिरफ्तारी के बाद आने दीजिए। क्या उन्हें इस स्तर पर सुना जा सकता है?
वहीं सीबीआई के वकील डीपी सिंह ने आगे कहा कि हम चुनाव से पहले और चुनाव के दौरान Kejriwal की गिरफ्तारी कर सकते थे, हमने नहीं किया। हमने इतने समय तक इंतजार किया, फिर हमने उससे पूछताछ की। उनका कहना है कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है। हाँ, ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि पॉलिसी यानी उत्पाद शुल्क नीति अधिसूचित होने से पहले ही आप दावेदार तलाशने लगते हैं। दिल्ली की राजनीतिक व्यवस्था ही इस काम में संलिप्त रही है। आपने पॉलिसी को ठीक वैसा ही बनाया है जैसा दावेदार चाहते थे।